नमस्कार में शिवांगी आप देख रहे हैं जेमडी खबर उद्रप्रदेश में कोरोना के नियमों का उलंगन करने वालों पर लागातार सक्ती बढ़ती जा रहे हैं वहीं संबल जिले में अनावश्यक रूप से बाहर घूम रहे लोगों पर धारा 188 के तहद मुकदमे दर्च किये जा रहे हैं तो वहीं चालान भरवाने की प्रक्रिया भी जोर उपर है आपको बता दे कि संबल जिले में कोरोना गाइडलाइन्स की जम कर धज्यां उड़ाई जा रहे हैं लॉकडाउन में भी ऐसे लोग सडकों पर अनावश्यक रूप से घूम रहे हैं जिने कोई काम नहीं है पुलिस ऐसे लोगों के खिलाफ लागतार शिकंजा कस रही है कहीं पुलिस से डंड दे रही है तो कहीं मुर्गा बना रही है तो कहीं लाटिया भाज कर दोडा रही है लेकिन इसके बावजूर लोग अनावश्यक रूप से बाहर निकल रहे हैं कोरोना की चेंग को तोड़ने के लिए पुलिस प्रशासन लगतार कारवाई कर रही है संबल जिले के पुलिस अधिक्षक चकरेश मिश्रा ने बताया कि कोरोना गाइड लाइन का उलंगन करने वाले लोगों के खिलाफ पुलिस दंडात्मक कारवाई कर रही है जहां अब तक धारा 188 के तहट 120 मुकद में दर्ज किये गए हैं तो वहीं 6000 लोगों का चालान भी काटा गया है लगतार लोगों से कोरोना कर्शियू का पालन करने की अपील की जा रही है स्पी चकरेश मिश्टा ने एक बार फिर संबल दिले के लोगों से अपील करते हुए कहा है कि सभी लोग घरों पर रहें वेवजा घर से बाहर नहीं निकलें अवश्यक हो तभी घर से बाहर निकलें बगेर मास्के कोई भी बाहर नहीं निकलें वहाँ पर लगातार प्रेवेंटिव कारवाई किया रही है अभी तक लगवग 120 मामलों में धारा 188 के अंतरगत मुकद्मा पंजिक्रत किया गया है और करीब 6000 लोगों का चालान किया गया है मैं जंता से यह अम्रोद करना चाहता हूं कि आप सभी लोग कुरुना महमारी के व अभागी पर्ची अथ्वाय अन्य इस तरह के डॉक्किमेंट साथ लेकर चलें धन्यवाद फिलाल के लिए इत्ता ही बने रिए जेमडी खबर के साथ नमश्कार